यही है वो कवर ब्लॉक जिसकी मैं बात कर रहा था। नमस्कार दोस्तों, civil engineering support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, लोग अपना लाखों रुपए खर्च कर देते हैं एक बढ़िया सुंदर घर बनवाने के लिए, लेकिन मिस्त्री और ठेकेदार सही अगर नहीं मिले दोस्तों तो किस तरीके से आपके पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को वो लोग दोस्तों ले डूबते हैं, आज के इस वीडियो में आपको बता। दोस्तों, चाहे कॉलम हो या फिर दोस्तों बीम हो या फिर दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा छत हो, कहीं भी दोस्तों मिस्त्री का सही काम मुझे देखने को नहीं मिल रहा है। और ये चीज़ें दोस्तों जो है वो पूरा पैसे खर्च करके भी बुद्धू बनने जैसा है। जी हाँ फ्रेंड्स, घर मालिक को आखिरकार जो ये ढलाई हो गया है इसी में तो उसे अपना ज़िंदगी गुजारना होगा। तो अब कॉलम, बीम और साथ ही साथ दोस्तों छत, हर जगह जो गलती हुई है उसका कारण क्या है, इस पे थोड़ा सा गौर करते हैं। दोस्तों जो छत है आप देख सकते हैं, ये जो छत है आप देखेंगे दोस्तों यहाँ से बिल्कुल जो है वो नीचे से ही आपको सरिया देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों जब छत के लिए जब शटरिंग किया जाता है तो शटरिंग, ये जो आप रॉड देख रहे हैं, इन दोनों के बीच में 20 mm का गैप मेंटेन करना होता है, जो कि दोस्तों कवर ब्लॉक डाल करके करते हैं। दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यही है वो कवर ब्लॉक जिसकी मैं बात कर रहा था। ये इतने सारे कवर ब्लॉक अभी भी बचे हुए हैं, लेकिन मिस्त्री ने दोस्तों बिल्कुल भी इस कवर ब्लॉक को लगाना जो है वो ज़रूरी नहीं समझा है। और कारण आप देख सकते हैं कि जो छत है ना, जगह जगह से आप देखेंगे दोस्तों उसका सरिया जो है वो बिल्कुल हवा के संपर्क में है। और इसमें दोस्तों जंक लगने के लिए जो मॉइस्ट हवा होता है, जो नमी युक्त हवा होता है दोस्तों, वही इसके जंक लगने का कारण बनता है। और समय से पहले दोस्तों यहाँ पे आपका जो छत है वो झरना स्टार्ट हो जाता है। और साथ ही साथ दोस्तों बीम के केस में अगर बीम और कॉलम के साथ किसी प्रकार की कोई छेड़खानी होती है दोस्तों तो सीधे सीधे आप अपने फैमिली को डेंजर जोन में डालते हैं। क्योंकि जितना भी आप देख रहे हैं ना, ये स्ट्रक्चर जो है ना बीम और कॉलम पे ही टिका हुआ है, ठीक है। तो अगर इन सबको सही तरीके से नहीं बनाएंगे, ठीक है, तो आपको जो है वो आगे किसी भी दोस्तों रिजल्ट के लिए तैयार रहना चाहिए। दूसरी चीज़ है दोस्तों, इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा होता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों ये जो कॉलम जा रहा था, ठीक है, ये लिंटल बीम के बाद में आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अंदर की तरफ चला गया है। अंदर की तरफ चला गया दोस्तों तो पूरा का पूरा कॉलम तो काटा नहीं जाएगा, तो वहाँ क्या होगा दोस्तों कि वहाँ पे मोटा प्लास्टर होगा, जो कि समय से पहले दोस्तों झड़ना स्टार्ट होगा। एक चीज़ और आप देखेंगे, अगर आपने इस तरीके का काम करवाया, बिल्कुल भी जो है वो कहीं भी एक सीध में दोस्तों कॉलम की कास्टिंग नहीं होगी तो वो लोड को ट्रांसफ़र भी नहीं कर पाएगा। और दूसरी चीज़ है दोस्तों, प्लास्टर भी मेकअप करने के लिए दोस्तों आपको लुक वाइज किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ प्लास्टर देने के बाद में दोस्तों ये बिल्कुल ये सीधा हो जाएगा, लेकिन जहाँ से मोटा प्लास्टर होगा वहाँ समय से पहले दोस्तों झड़ना बिल्कुल स्टार्ट हो जाएगा। तो आप पैसे लगा करके मूर्ख बनने वाला काम बिल्कुल भी मत कीजिए। अगर आप काम करवा रहे हैं तो बिल्कुल सही तरीके से सही मिस्त्री के साथ आप काम करवा सकते हैं। फिर मिलते हैं ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।